हेलो दोस्तों, आप सभी का All Round Knowledge में स्वागत है और आज मैं आप लोगों को Simple Present Tense Passive Voice बताने जा रहा हूं। तो आप लोग सभी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आज हम लोग InterrogativeSentences टाइप 2 सीखेंगे और यहाँ टाइप 2 से तात्पर्य यह है कि क्वेश्चन वर्ड सेंटेंस के बीच में रहेगा, जैसे यहाँ पर क्या है, यहाँ पर क्यों है, यहाँ पर कैसे है। तो सबसे पहले सेंटेंस का स्ट्रक्चर जान लेते हैं। डब्ल्यू एच क्वेश्चन से शुरू होने वाले वर्ड्स लिखने हैं, जैसे व्हाई होता है, व्हाट होता है, वेयर, हु, व्हेन और एक हाउ भी होता है। उसके बाद हेल्पिंग वर्ब लगाना है एम इज आर सब्जेक्ट के अनुसार। मान लीजिए यहाँ पर आई है तो एम लगा देना है, मान लीजिए यहाँ पर ही है तो इज लगा देना है। और यहाँ कोई सामान भी हो सकता है, मान लीजिए कि अ लेटर है तो इज लगाना है। मान लीजिए यहाँ पर ट्रीज है, एक से अधिक है तो आर लगा देना है। मान लीजिए यहाँ पर चेयर्स है तो आर यूज कर देना है। उसके बाद यदि सेंटेंस में नॉट रहता है तो नॉट लगा देना है। जैसे यहाँ पर नहीं है तो नॉट लगेगा, यहाँ सब्जेक्ट के बाद लगेगा, या फिर यहाँ शॉर्ट में आप आरंट, इजंट या एंट भी यूज कर सकते हैं। एम का शॉर्ट फॉर्म एंट होता है और उसके बाद वर्ब 3 यूज होता है। और याद रखेंगे कि पूरे Passive Voice में वर्ब 3 यूज होता है। उसके बाद बाय, उसके बाद ऑब्जेक्ट यदि के द्वारा रहता है, जैसे यहाँ सरकार द्वारा है तो बाय यूज करना है, और यदि नहीं रहता है तो यूज नहीं करना है। आज का पहला सेंटेंस है, तुम्हें उसके द्वारा क्या दिया जाता है। तो सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड्स लिखना है। यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड क्या है, क्या। क्या को इंग्लिश में व्हाट लिखते हैं, तो सबसे पहले लिखेंगे व्हाट। इसके बाद हेल्पिंग वर्ब लगाना है सब्जेक्ट के अनुसार। तो यहाँ पर तुम्हें सब्जेक्ट है तो यू के अनुसार आर लग जाएगा। व्हाट आर यू गिवन, तुम्हें क्या दिया जाता है उसके द्वारा, बाय हिम। सरकार द्वारा लोगों को रोजगार क्यों नहीं दिया जाता है, तो यहाँ पर सब्जेक्ट क्या होना चाहिए, लोगों को। तो यहाँ पर लिखेंगे व्हाई, और एक से अधिक लोग हैं इसलिए आर यूज कर देंगे। Why are the people not provided jobs, या फिर एम्प्लॉयमेंट भी लिख सकते हैं, बाय द गवर्नमेंट।
Why are the people not provided jobs by the government. इस मशीन को कैसे चलाया जाता है? तो यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड कैसे है, तो सबसे पहले हाउ लिखेंगे। How is this machine operated. पेड़ों को क्यों काटा जाता है? तो यहाँ पर क्यों क्वेश्चन वर्ड है तो व्हाई लिखेंगे। पेड़ों को एक से अधिक है तो आर लिखेंगे। Why are the trees cut. गरीबों को क्यों सताया जाता है? यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड क्या है, क्यों, व्हाई लिखेंगे। Why are the poor tortured. Oppressed भी लिख सकते हैं। हमें हमेशा दोष क्यों दिया जाता है? यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड क्यों है तो यहाँ पर लिखेंगे व्हाई, और यहाँ हमें है तो आर हो जाएगा। व्हाई आर वी, हमेशा ऑलवेज लिखेंगे, ऑलवेज ब्लेम्ड। एक चीज़ याद रखेंगे कि ऑलवेज हमेशा ही वर्ब से पहले आता है। सफ़ेद हाथी कहाँ पाया जाता है? तो यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड है कहाँ, तो यहाँ पर लिखेंगे where, where are the white, where are the white elephants found. और यदि एक एलिफेंट लिखेंगे, सिर्फ एलिफेंट, तो इज हो जाएगा where is the white elephant found. विद्यार्थियों को सज़ा क्यों दी जाती है? तो सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड लिखेंगे क्यों, वाई हो गया, और विद्यार्थियों को एक से अधिक है तो आर लग जाएगा। Why are the students punished. शिक्षक दिवस क्यों मनाया जाता है? यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड है क्यों, तो व्हाई लिखेंगे सबसे पहले। Why is the teachers day celebrated. याद रखेंगे ये सभी सेंटेंस Passive Voice में है। हम लोग शिक्षक दिवस मनाते हैं, यह एक्टिव वॉइस में है, और शिक्षक दिवस मनाया जाता है, यह Passive Voice में है। यहाँ रोगी का इलाज कैसे किया जाता है, तो यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड क्या है, कैसे, तो सबसे पहले लिखेंगे how, how is the patient treated here. और मान लीजिए पेशेंट्स लिखेंगे एक से अधिक तो यहाँ पर आर लगा देंगे, how are the patients treated here. उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और इससे पहले part one, part two, part three, part four ज़रूर देखिएगा। आज का वीडियो पार्ट फाइव के तहत बना हुआ है। और यदि आप टेंस सीखना चाहते हैं एक्टिव वॉइस में, क्योंकि यह टेंस अभी जो है चल रहा है Passive Voice में, और यदि आप एक्टिव वॉइस में टेंस सीखना चाहते हैं तो टेंस के प्लेलिस्ट में जाइए और इस वीडियो के एंड स्क्रीन में ज़रूर मिलेगा। अब आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा तो उस पर किसी भी वीडियो में क्लिक कीजिए। अब आप लोगों को आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, तो जो एंड स्क्रीन के रूप में प्लेलिस्ट दिखाई दे रहा है उस पर आप क्लिक करेंगे तो सीधे आप प्लेलिस्ट में पहुंच जाएंगे। तो उस पर आप क्लिक कीजिए, वहां पर आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियोज़ मिलेंगे। Alright dear students and friends, thanks for watching.